साथियों नमस्कार। साथियों, स्थिति ऐसी बन चुकी है कि गेहूँ की फसल में भी सूड़ी गिड़ार का इफेक्ट देखने को मिल जाए तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है। आपने देखा होगा अब हर फसल में सूड़ी गिड़ार का लगभग अटैक देखने को मिल रहा है, हर फसल में उकटा की समस्या देखने को मिल रही है। कुछ ऐसी समस्याएँ हैं जो बिल्कुल कॉमन हो चुकी हैं। अब फसल धान की कटने जा रही है, खेत खाली होने वाले हैं। कुछ किसान भाइयों के खेत खाली भी हो चुके हैं क्योंकि ज्वार और मक्का वाले खेत अभी खाली हैं, बाजरे भी कट चुके हैं तो बाजरे वाले खेत भी खाली हैं। बहुत सारे किसान नई फसलों की तैयारियाँ करने के लिए जा रहे हैं, तो बहुत सारे किसान भाइयों की क्वेरियाँ भी आ रही थी कि आलू लगाने हैं, खेत कैसे तैयार करें, गन्ने की बुवाई करनी है, खेत कैसे तैयार करें, चना, मटर और चकोरी के लिए खेत की तैयारियाँ करनी है कैसे करें, गेहूँ की फसल की बुवाई करनी है तो खेत कैसे तैयार करें। ठीक है, आज की वीडियो का मुख्य टॉपिक है अपनी मिट्टी का सुधार करना, मिट्टी की संरचना में कैसे सुधार कर सकते हैं जिससे कि अगली फसलों में हमें ये समस्याएँ ना फेस करनी पड़े जो समस्याएँ आज फेस कर रहे हैं। ठीक है, बहुत सारे किसान भाइयों ने लगान पर खेत लगे लिए हुए हैं, पहली फसल अच्छी हुई नहीं है, दूसरी फसल से कुछ उम्मीद लगाए बैठे हैं, लेकिन खेत में गोबर की खाद इसलिए नहीं डाल सकते क्योंकि अगले साल का खेत का पता नहीं है वो अपने पास रहे या ना रहे। साथियों, बहुत सारी क्वेरी हैं, बहुत सारे समाधान हैं इस वीडियो में और वाकई में ही बहुत गजब के समाधान देखने को मिलेंगे। आप इस वीडियो को ध्यान से सुनिए और इसको अमल में लाने की कोशिश करिए। पहला पॉइंट है कि चिकनी मिट्टी की कठोरता बहुत बड़ी समस्या बन रही है, क्या समाधान करें। बहुत सारे किसान साथियों को जिन खेतों में चिकनी मिट्टी की समस्या है और वो बहुत ज़्यादा कठोर हो जाती है, अब वो चाहते हैं कि उनकी मिट्टी में कुछ थोड़ा बहुत सॉफ्टपन आए, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं। देखिए, अभी खेत में अगर आपके धान कट चुके हैं या पानी भरा हुआ था, अभी खेत खाली था, तो अब अपने खेत में लगभग चार ट्रॉली या तीन ट्रॉली गोबर की खाद डालिए प्रति एकड़ के लिए और उसमें दो ट्रॉली मिट्टी भुरभुरी दूसरे खेत की लाके डाल दीजिए। उससे आपके खेत की ये समस्या सॉल्व हो जाएगी, आपके खेत में जो बिल्कुल अकड़ापन है वो ख़त्म होगा। ठीक है, अगला पॉइंट यहाँ पर उन किसान साथियों के लिए है कि जिनकी फसलें पिछले धान की फसल या मक्का की फसल या बाजरा की फसल में बहुत सारी उन्होंने लागत लगाई लेकिन फसल ने ग्रोथ नहीं किया। ऐसा क्या कारण था? ऐसा कारण था मिट्टी का हाई पीएच लेवल। ठीक है, उसकी वजह से आपके खेत में बहुत हैवी यहाँ पर उत्पादन नहीं देखने को मिला, फसल ने उस खाद को लिया ही नहीं जो आपने खेत में लगाया था। अब आपको क्या करना होगा, खेत में 50 किलोग्राम जिप्सम बुरकाव कर दो और बुरकाव करने के बाद में खेत की जुताई कर दो। ठीक है, ये काम आपको पलेवा करने से पहले पहले निपटा लेने हैं।
खेत में 50 किलो या तो जिप्सम डाल दो, अगर जिप्सम नहीं हो पा रहा है किसी भी कारणवश, दो किलोग्राम फिटकरी को पानी के साथ में एक एकड़ ज़मीन में चला दो, ठीक है। तीसरा काम आप ये कर सकते हो कि 15 से 20 किलोग्राम चूना ले लीजिए बुझा हुआ और उसमें सल्फर मिक्स कर लो लगभग 5 से 10 किलोग्राम और मिक्स करके बुरकाव कर दो और खेत में जुताई लगवा दो। बहुत सारे किसान साथियों के मन में ये धारणा रहती है कि चूना हमारी मिट्टी को ख़राब करता है, ठीक है। आपको मैं बता दूँ कि चूना एक सबसे बेहतरीन दीमक को ख़त्म करने वाला प्रोडक्ट है, सबसे सस्ता प्रोडक्ट है। और अगली बात बता दूँ कि चूने के अंदर इकहत्तर परसेंट तक कैल्शियम की मात्रा होती है, मिट्टी की संरचना में सुधार करने के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और जो किसान भाई ये कहते हैं कि चूने से पीएच लेवल बढ़ेगा मिट्टी का, तो पीएच लेवल बढ़ाने के लिए 50 किलो से एक क्विंटल तक चूना डालना पड़ता है, तब जाके वो मिट्टी के पीएच को बढ़ाता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिए और चूने को आप कम मात्रा में आंख बंद करके लगाइए, उसके फ़ायदे लीजिए, ठीक है। अगला पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर उन किसान भाइयों के लिए जिनकी मिट्टी भुरभुरी है, गोबर की खाद डालने के बाद भी अच्छी फसलें नहीं हो पाती। बहुत सारे किसान साथी कहते हैं मैंने पिछले साल भी गोबर की खाद डाली, उसके पहले भी डाली, लेकिन हमारे खेत में फसलें अच्छी नहीं होती, ऐसा क्या है? उसका कारण है खेत में बढ़ा हुआ टेम्परेचर। आप जो गोबर की कच्ची खाद डालते हो, वो गोबर की कच्ची खाद मिट्टी को उर्वरक देने के बजाय मिट्टी को गर्माहट पैदा करती है। मिट्टी में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता है, उसकी वजह से फसलों में उखटा रोग की बीमारी देखने को मिलती है, उखटन बन जाती है, खेत में जर्मिनेशन अच्छा नहीं हो पाता दाने का। उसके पीछे कारण क्या होते हैं कि जब भी हम कच्ची खाद डालते हैं तो वो टेम्परेचर पैदा करके उसमें मिट्टी में गैस छोड़ता है, ठीक है। और जब भी हम बना हुआ खाद डालते हैं, अच्छा खाद, गोबर बिल्कुल सड़ के गल के सेट हो गया और तब हम डालते हैं, तो वो मिट्टी में एज इट इज़ जो खाली रंध्र होते हैं उनमें पानी के साथ में बह के रमा हो जाता है और मिट्टी को अच्छे उर्वरक देने की वहाँ पर वो मिट्टी को भी उर्वरक देता है और फसलों को भी उर्वरक देता है, ठीक है। मिट्टी की संरचना का भी सुधार करता है। इसलिए कच्ची जो गोबर की खाद डालें उसे ऐसे ना डालें, इससे बेटर तो यह है कि एक ड्रम में घोल बना लें और खड़ी फसल में पानी के साथ में लिक्विड बना के गोबर को दे दें, वो आपकी फसल में ज़्यादा अच्छा काम करेगा, ठीक है। समझना मेरी बात को इसको। अगली बात, बहुत सारे किसान साथी कहते हैं कि फसल में उकटा की समस्या ज़्यादा हो जाती है जब हम गोबर की खाद डालते हैं। उसका कारण है, आप जब गोबर की खाद डालते हैं तो खेत में दीमक पैदा होती है आपके, ठीक है। दीमक ऊपर आ जाती है और दीमक का आप समाधान कर नहीं पाते, इस वजह से खेत में उकटा की समस्या होती है। वो दीमक पौधे को आपके कतर देती है, नीचे से काट देती है और आपको लगता है कि खेत में उकटा की समस्या है। दीमक को ख़त्म करने के लिए क्या करना होता है, जब भी आप गोबर की खाद डालें और आपको पता है कि आपके खेत में ज़्यादा दीमक है, तो आप 15 से 20 किलोग्राम चूने का बुरकाव कर दीजिए खेत में, ठीक है।
और पानी लगा दीजिए। आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, दीमक नहीं आएगी आपके खेत में, ठीक है। बहुत भरोसेमंद इलाज बता रहा हूँ दीमक का। अगला पॉइंट है कि खेत में पिछली फसलों में उकटा रोग ज़्यादा लगा था, इस बार क्या समाधान कर सकते हैं। ये रियल उकटा है, ये दीमक वाला नहीं, रियल उकटा की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे कपास में आया, बहुत सारे धान के खेतों में देखने को मिला, ठीक है, बहुत सारे बाजरे के खेतों में देखने को मिला, गन्ने में भी आ रहा है। तो क्या समाधान करना है, उन किसान भाइयों को बिल्कुल जागरूक होकर काम करना है जिनकी पिछली फसल में उकटा की समस्या देखने को मिली है। अपने खेत में 500 ग्राम या तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को उस बीज के साथ में ही बुरकाव कर दो खेत में, ठीक है, या फिर हेक्साकोनाजोल, हेक्साकोनाजोल को 50 से 100 एम एल लेकर बीज को कोट कर लेना हेक्साकोनाजोल से। तो लगान की ज़मीन ली हुई है, खाद डाल नहीं सकते, फसल भी अच्छी हुई नहीं है, एक फसल पर निर्भर है, उसी से लगान भी निकालना है और उसी से अपने घर परिवार भी चलाने हैं, क्या करें। बहुत बड़े स्तर पर किसान साथियों की समस्या है ये, बहुत बड़े स्तर पर। खाद डाल नहीं सकते क्योंकि अगले साल का पता नहीं वो खेत अपने पर रहे या ना रहे, है ना। अब क्या करें, धान की फसल जैसी भी खड़ी है, टूटी फूटी कमज़ोर तकड़ी, ठीक है, धान को मशीन से कटवा लीजिए और जितना भी पुआल है जो आपके पशुओं से बच रहा है उस पुआल को खेत में ही जुताई करा दो। हज़ार दो हज़ार रुपये की तरफ मत देखो कि पुआल बिक जाएगा या ऐसा कुछ, खेत में ही जुताई करा दो। आप देखोगे खाद नहीं डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो पुआल है वो गलने के बाद में आपके गेहूँ में अच्छी पैदावार दे देगी और हरी खाद से ज़्यादा आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। ये समाधान आप कर लो, ठीक है। जितना लगान में खर्चा किया है दो चार हज़ार रुपये ऐसे और भी सही, इस पुआल को खेत में ही जुताई करा दो, बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे गेहूँ की फसल में खासकर, ठीक है। अगला पॉइंट, चकोरी, गन्ना, सरसों, गेहूँ, आलू की बुवाई करनी है, तैयारियाँ कैसे करें। तो देखिए, चकोरी की फसल में, गन्ने की फसल में और सरसों की फसल में, गेहूँ में, आलू में सबसे ज़्यादा खरपतवार की समस्या देखने को मिलती है, ठीक है। चाहे आपने अपने खेत में कुछ नहीं लगाया, ना गोबर की खाद डाली है, ना पुआल की जुताई कराई है, कुछ नहीं कराया है, क्या करें, खाली खेत पड़ा है, तैयारियां करनी है। 10 किलोग्राम जिंक सल्फेट ले लो, ठीक है, और 5 से 6 किलोग्राम सल्फर ले लो, दोनों प्रोडक्टों को मिक्स कर लो। उसके साथ में डेढ़ लीटर पेंडली मैथिलीन दवा ले लो, खरपतवार वाली, ठीक है। उस दवा को इसके साथ में मिक्स कर लो और अपने पूरे खेत में बुरकाव कर दो। बुरकाव करने के बाद में खेत में पानी लगा दो। पानी लगाने के बाद में खेत को एज इट इज़ जैसा है वैसा ही 2 से 3 दिन के लिए छोड़ दो। जब ये पलेवा आ जाए, ठीक है, उसके बाद में दोबारा एक बार पलेवा कर दो और खेत की जुताई करके अपनी बुवाई कर सकते हो। इसका ऐसा क्यों करना है? ऐसा इसलिए करना है, चकोरी के खेत में सबसे बड़ी समस्या खरपतवार की होती है।
जब हम बुवाई के समय, जब बुवाई कर देते हैं और बुवाई करने के बाद में दवा का बुरकाव करते हैं, ठीक है, तो दवा नीचे ज़मीन में नहीं जा पाती और ज़मीन में नहीं जाती, जिसकी वजह से वो खरपतवार नीचे से जर्मिनेट होके आ जाता है ऊपर तक। समस्या बहुत देखने को मिलती है क्योंकि ज़मीन के अंदर दवा जाती नहीं है, वो खरपतवार का जो सीड है वो न्यूट्रल नहीं हो पाता। वैसे ही आलू के खेत में जब बुवाई करते हैं, हम ऊपर स्प्रे कर देते हैं ज़मीन के ऊपर, तो वो ऊपर वाली मिट्टी में जो दाना पड़ा है वहाँ तक तो दवा पहुँच जाती है, लेकिन अंदर मिट्टी में जो जर्मिनेशन होता है सीड का, खरपतवार वाले का, उसका कोई रोकथाम नहीं होता ना, तो फिर आगे खरपतवार दिखाई देने लगते हैं। इसलिए हमें क्या करना है कि एक पलेवा से पहले एक पानी लगाना है, उस पानी से पहले अपने खेत में पेंडलीमेथिलीन लगा देनी है, जिससे कि पानी के साथ में मिट्टी के अंदर वो दवा चली जाए और आपका जो भी खरपतवार का सीड है उसे न्यूट्रल कर दे, ठीक है। उसके बाद अगली पलेवा करो और तब बुवाई करो। खेत में आपको कोई भी खरपतवार की समस्या देखने को नहीं मिलेगी इस टाइप से इसका अगर समाधान करोगे तो। और चकोरी की बुवाई खासकर करनी है तो चकोरी में तो खरपतवार की बहुत बड़ी समस्या है, इसलिए हमें इस टाइप से इसका निदान करना चाहिए और इसके रिजल्ट हमें बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। अगला पॉइंट है चना, अगेती मटर, पीली सरसों और काली सरसों की बुवाई करनी है। खेत की तैयारी कैसे करें? साथियों, बेशक बरसात हो रही है आपके क्षेत्र में, ठीक है, नमी बेशक कितनी भी है, कोई कुछ भी कह रहा है, लेकिन चना, मटर, सरसों इन फसलों को जो बरसात वाली नमी है उस पर बुवाई मत करना कभी भी भूल के, ठीक है। सल्फर, जिंक, इनकी इन फसलों में ज़रूरत ज़्यादा होती है। आप पाँच से छः किलोग्राम, दस किलो सल्फर ले लो बेशक, ठीक है, दस किलोग्राम सल्फर और दस किलोग्राम जिंक और उसके साथ में पेंडलीमेथिलीन वाली दवा अगर मिला के लगा सको तो बढ़िया है। अगर पेंडलीमेथिलीन नहीं लगा पा रहे हो तो इन फसलों में ज़्यादा खरपतवार की भी समस्या विकट नहीं होती है, हल्की फुल्की एक निराई तो लगती ही लगती है, ठीक है। जो नमी है आपके खेत में उस पर ही बुरकाव कर दो, ठीक है। बुरकाव करने के बाद में तुरंत पानी लगा दो, ठीक है। पानी लगाने पर सल्फर और जिंक को खेत के नीचे चला जाने दो पूरी तरह, और पानी लगाने के बाद जब आपकी मिट्टी जुताई के लिए तैयार हो उस समय पर इसकी जुताई करो और तब इसकी बुवाई करना। विदाउट पलेवा, यानी बिना पलेवा करे अपनी खेत में ये फसलें बिल्कुल मत बोना किसान साथियों, ठीक है। मटर, चना और सरसों खासकर, ठीक है, इन फसलों में क्योंकि पानी का कोई सिस्टम रहता नहीं है, सही समय आने पर पानी लगता है, उससे पहले लगा देते हैं, फसल मर जाती है। तो आप विशेषकर ध्यान रखें कि पहले पलेवा करें और तब इनकी तैयारियां करें, ठीक है।
अगला पॉइंट है यहाँ पर कि पिछली फसल बाजरा, मक्का या धान की पुआल की जुताई करी है हमने या गोबर की खाद डाली है तो क्या करें। देखिए, चाहे धान की जुताई करी है आपने, ठीक है, चाहे आपने मक्का की जो पुआल है वो जुताई करी है, चाहे बाजरा की फसल है, बाजरा की, धान की और मक्का की पुआल में दीमक की समस्या ज़्यादा रहती है। गोबर की खाद डालने से भी दीमक की समस्या आती है खेत में, ठीक है। तो इन जुताइयाँ करने के बाद में आप 15 से 20 किलोग्राम चूना अपने खेत में ज़रूर डाल दें, उससे आपके खेत में से दीमक की समस्या नहीं होगी और अगली फसलों में भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। साथियों, ये इंतजाम करके आप अपने खेत की तैयारियां करें। गन्ने की फसल में भी आप बिल्कुल विशेषकर इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं, ठीक है। इस टाइप से अगर काम करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट में पूछना, और दूसरा, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।